नमस्कार, आई कोलेस्ट्रोल ओचू करवाना करेलू उपाई नमबर एक, लसन, लसन खाओ, सवारे अथवा रातरे सूता पहला लसन ने काचू खाओ वास्तोमा लसन मा जे तत्व होई से, ते कोलेस्ट्रोल घटाडवामा खूब बज असरकारक साबित थाई छे ते थी, लसन नूँ शेवन करवू जोई ये नमबर बे, ग्रीन टी, ग्रीन टी पीवो ग्रीन टी मा कणा एवा तत्व होई से, जे स्वास्त माटे खूबज फाइदा कारक होई से जेमके ग्रीन टी नूँ शेवन करवा थी, वजन कटाडवामा मदद मले से लोको तंदू रस्त अहार चया पचाई सुधारवा अने कोलेस्ट्रोल कटाडवा माटे ग्रीन टी नूँ शेवन करेशे तमने जणावी दैये के ग्रीन टी मा एवा तत्व होई छे जे खराब कोलेस्ट्रोल ने ओशू करवामा मदद करेशे त्यार बाद हलदर वालू दूद पिवो हलदर दरेक व्यक्ति माटे खुबज फाइदा कारक छे परन्तू जेवनू कोलेस्ट्रोल लेवल वधारे छे तेमना माटे हलदर आशिरवाद समान छे कारण के हलदर मा केटलाक तत्वो होई छे जे खराब कोलेस्ट्रोल ने ओचु करवामा खुबज मदद करे छे अने स्वास्थ ने स्वस्थ राखे से तेथी हलदर वालू दूद चोकस पिवो जोईए त्यार बाद अलसीना बीज अलसीना बीज खाओ अलसीना बीज मा सवथी शक्ती शाली तत्वो जोवा मले से जेम के ओमेगा थ्री फेटी एसीड अने लिनोलेनिक एसीड जे खराब कोलेस्ट्रोल उपर सीधो हुमलो करे से अने ते खुबज असरकारक पण छे तेथी कोलेस्ट्रोल खटाडवा माटे तमारे चोकस पने फ्लेक सीड एटले के अलसीनु शेवन करवू जोईए त्यार बाद आमला आमला खावो खराब कोलेस्ट्रोल ने कटाडवा माटे आमला पावडर ने मुफाला पाणी माँ मिक्स करीने पन पी शकाई से हकीकत मां आमला मां एमिनो एसीड औने एंटी ओक्सिडन्ट होई से जे शरीर ने खराब कोलेस्ट्रोल ने दूर करवा मां औने कोलेस्ट्रोल ना स्तर ने कटाडवा मां खुबज मदद करे से तन्यवाद झाल